जै गुरु जी, शुकराना गुरु जी, सारी संगत को जै गुरु जी आज मैं आप सबको बताऊंगी कि गुरु जी ने कौन से पांच मंदर के बारे में बताया था बहुत ही अच्छी इंफॉर्मेशन दूंगी इस वीडियो में इसलिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंच में जै गुरु जी लिखना मत बूलना एक संगत गुरु जी से बहुत कोशन्स पूछती थी तो एक बार गुरु जी ने उन संगत को खुद से बताया कि आजा मैं तुझे पांच मंदिर के बारे में बताता हूँ संगत जी ने पूछा गुरु जी कौन से पांच मंदिर तो गुरु जी ने कहा आ इधर बैठ आज मैं तुझे पांच मंदिर के बारे में बताऊंगा तो गुरु जी बोले वो पांच मंदिर हैं तन मंदिर, मन मंदिर, कमरा मंदिर, घर मंदिर और बड़ा मंदिर तो संगत जी ने कहा अच्छा मुझे तो ये सब पता ही नहीं था तो गुरु जी ने जवाब दिया अगर मैं चाहता तो कई लोग एक या दो बार आकर दुबारा नहीं आ पाते बड़े मंदिर इसलिए उनको ये पांच मंदिर के बारे में पता होना चाहिए मैं तुझे अच्छे से बताता हूँ ये पांच मंदिर क्या है ये पांच मंदिर है तन मंदिर तन मंदिर मतलब ये हमारा शरीर है बोडी सबसे पहले आती है शरीर स्वस्थ तो सब ठीक उस परमात्मा ने एनना सोना शरीर दिता है और दी केयर किया करो फिर आता है मन मंदिर अपने मन को, अपनी सोल को साफ रखा करो उसको संभाल कर रखा करो गलत चीजों को फॉलो बिल्कुल मत किया करो सत्संग जाकर अपनी इगो को खतम करो अपनी सोल को प्यूरिफाई करो अच्छा सोचोगे तो पॉजिटिविटी आएगी बुरा सोचोगे तो नेगिटिविटी आएगी सोचना तुमारे उपर है क्या सोचना चाते हो फिर आता है कमरा मंदिर ये मैं उस मंदिर की बात कर रहा हूँ जहां तुमने मेरा स्वरूप रखा है उसको हमेशा साफ सुतरा रखो मेरे से बाते किया करो घर में कलेश मत किया करो सबको सम्मान दिया करो अगर आपका पती या आपके बुजूर्ग है आपके घर में तो उनकी सेवा किया करो उसके बाद आता है घर मंदिल आपके घर में जो भी लोग हैं जैसे भी हैं, उनकी respect करो, अगर वो बिमार हैं, तो उनकी care करो, उनको ignore मत करो, जब आप उनका ध्यान रखोगी, तो आगे चल कर आपके बच्चे आपका ध्यान रखेंगे, अगर आप अपने बड़ों को ignore करोगे, तो बच्चे भी वही सीख कर आपको ignore करेंगे, जैसा वैसा ही भरोगे, उसके बाद आता है बड़ा मंदिर, जब तुम ये चारो मंदिर अच्छे से समझ जाओ, तब मेरे बड़े मंदिर आया करो, तब ही तुम बड़े मंदिर बार बार आपाओगे, ऐसी संगत ही मेरे पास बार बार आपाती है, जो बाकी की संगत है, जब त कुछ भी पूछना है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं मैं उसका अंसर कमेंट में रिप्लाइ करके या फिर वीडियो बनाकर जरूर दूंगी जै गुरुजी शुक्राना गुरुजी